Hello Friends, मैं हूं Jeyan. आज के ट्यूटोरियल में हम देखेंगे cross repeat कैसे बिठाए। एकदम सिंपल तरीका है, आप एक बार ये वीडियो एंड तक देखोगे आपको अपने आप समझ आ जाएगा, उस चीज़ का मेरा गारंटी है। चलिए दोस्तों वीडियो पे चलते हैं। सबसे पहले एक नया फाइल ले लेता हूँ, जिसका साइज रहेगा विड्थ सपोज मैं टेन दिया, हाइट फिफ्टीन दिया, three hundred D P I. Okay, file open किया। अब स्टार्टिंग करने से पहले एक कुछ फंडामेंटल समझ लीजिए। ओके, सबसे पहले फाइल डिसाइड होने के बाद इमेजेस पे जाना है, क्लिक करना है। हम इसको हाइट में, हाइट में मीन्स यहाँ पे स्ट्रेट repeat बिठाएंगे, स्ट्रेट। इसको हम यहाँ से ऐसे cross repeat बिठाएंगे, ऐसे यहाँ से cross repeat बिठाएंगे। ओके, तो हाइट फिफ्टीन विड्थ टेन, तो हाइट में स्ट्रेट रहेगा, विड्थ में स्ट्रेट रहेगा, हाइट में फिफ्टीन, तो परसेंटेज में हाइट में फिफ्टी परसेंटेज करिए। या हाइट का वैल्यू देखिए टू टू फाइव ज़ीरो, हाइट का वैल्यू टू टू फाइव ज़ीरो, ये ध्यान रखिएगा टू टू फाइव ज़ीरो। ओके, जो साइड हम repeat बिठाने वाले cross repeat, उसका फिफ्टी परसेंटेज का वैल्यू लेना है टू टू फाइव ज़ीरो, ये फंडामेंटल है एक। ओके, अभी कैंसिल कर दिया। अब यहाँ पे हम repeat बिठाएंगे। सबसे पहले कोई भी एक्शन काम कर दिया, इमीडिएटली फाइल को क्रॉप कर दो, यानी कंट्रोल ए करके इमेज में जाके क्रॉप करिए। इसका शॉर्टकट में कंट्रोल पी सेट किया हूँ, तो मैं बताऊंगा कंट्रोल पी, इस एंड मैं कीबोर्ड में कमांड टाइप करूँगा कंट्रोल पी, तो मेरे लिए क्रॉप हो जाएगा, तो मैं बार बार मेनू में नहीं जाऊँगा, तो बस ये ध्यान रखिएगा। ओके, अब इस पर मैं एक सॉलिड कलर डाल के रखता हूँ। ओके, तो मैं ये कलर डाल के रखता हूँ। अब इस पर repeat बिठाता हूँ। इस एलिमेंट को ओपन किया, कॉपी किया, यहाँ आके इसको पेस्ट कर दिया। ओके, इसको थोड़ा छोटा करके ऐसे रख दिया। मैंने क्या किया, इसको ऐसे रखा और इसको डुप्लीकेट लिया, कंट्रोल टी करके इसको ऐसे घुमा के यहाँ ऐसे रख दिया। कंट्रोल टी करके देखा बॉक्स के अंदर ही इन दोनों को मर्ज किया। अगेन कंट्रोल ए किया, जो फंडामेंटल कर रहा हूँ, इमेज में जाके क्रॉप। ये हर एक एक्शन होने के बाद करिए ज़रूर। हो गया। अब फिल्टर अदर ऑफसेट, तो मैंने इसको ऐसे किया। ओके, cross repeat का खासियत क्या है, अब हो, हो गया ये डिज़ाइन दो भाग में हो गया। ओके, तो समझ लो ये पार्ट वन हो गया, ये पार्ट टू हो गया। आपको कोई भी पार्ट इसको आधा कर दो, मतलब पार्ट को ऐसे इमेजिनेशन कर लो, ये मोटिव को लीफ को आधा हुआ ऐसे, मतलब कोई भी कनेक्शन नहीं होना चाहिए। जब हम सोचते हैं इन दोनों का कनेक्शन नहीं होना चाहिए, एकदम दोनों के बीच में गैप हो जाए, वही आधा। ओके, तो अभी क्या करेंगे, इन दोनों में से किसी भी एक पकड़ो, ऐसे मार्किंग टूल ले लीजिए, यहाँ से मार्किंग टूल सेलेक्ट कर लीजिए और यहाँ आके ऐसे मार्क करिए। मार्क करके फिल्टर अदर ऑफसेट, इसमें पता है ना आपको कौन सा वैल्यू आएगा, तो मैं फिर से समझाता हूँ। इमेज में जाना है, इमेज से इस पे जाना है, परसेंटेज फिफ्टी, हम हाइट में cross repeat बिठाने वाले टू टू फाइव जीरो ये वैल्यू है, बस ध्यान रखना टू टू फाइव जीरो। तो फिल्टर अदर ऑफसेट ऊपर ज़ीरो, हम वर्टिकल में क्रॉस कर रहे हैं तो उसके लिए वर्टिकल में टू टू फाइव जीरो ये वैल्यू दे देना है, ये इससे आ गया। फिर हमने पहले कॉपी करके रखा था एलिमेंट, यहाँ पे पेस्ट कर दिया, तो इसको कंट्रोल टी करके ऐसे छोटा करके इसमें मर्ज कर दिया, मर्ज किया, अगेन कंट्रोल ए करके क्रॉप कर रहा हूँ। हर एक एक्शन के बाद क्रॉप जरूर करिए। क्रॉप किया, अभी फिल्टर अदर ऑफसेट, यहाँ पे ध्यान से देखिए, फिल्टर अदर ऑफसेट रख के मैं मेरे हिसाब से ऐसे किया। अब मैं ऐसे किया एक गैप समझने के लिए, गैप फिल करने के लिए, लेकिन यहाँ एक लाइन आ रहा समझ है, ये लाइन इसके लिए आ रहेगा क्योंकि हमने cross repeat बिठाया। तो जैसे ये लाइन आ गया तो उसको मार्किंग टूल्स से उस लाइन को ऐसे पूरा लाइन पे सेलेक्ट कर लीजिएगा, ऐसे जूम करके एग्जैक्टली मार्किंग टूल को वहाँ जाके रख दीजिए ऐसे। ओके, रखे। अब समझ है ना कौन सा value two two five zero, I mean से मैं फिर से एक्सप्लेन कर रहा हूँ। यहाँ जाके परसेंटेज पे फिफ्टी करके जो वैल्यू आ रहा है टू टू फाइव जीरो ये, तो फिल्टर अदर ऑफसेट टू टू फाइव जीरो, ऊपर का ज़ीरो नीचे का टू टू फाइव जीरो, ओके दे दिया। अब देखिए, अब उस लीफ को दोबारा पेश किया, ऐसे करके ऐसे घुमा के गैप फिल करके परफेक्टली इसके साथ मैचिंग कर दिया। अब देखिए मेरा repeat हो गया, इतना सिंपल। ओके, अब इसको मैं सेव करता हूँ। ओके, अभी सपोज ये फाइल आप अगर आपको प्रिंटिंग में देना है, आप डायरेक्ट नहीं दे सकते, इसको दो बार बिठा के देना पड़ेगा क्योंकि ये cross repeat है। तो अभी इमेज में जाकर मैं डुप्लीकेट लेके आपको समझाता हूँ। डुप्लीकेट लिया, ऐसे इसको पूरा फ्लैटन किया, मर्ज एक डुप्लीकेट लेयर लेके कैनवासिस परसेंटेज 200 परसेंटेज ऐसे करके फिर इसको अलाइन किया राइट साइड, ये लाइन आ रहा है, again filter other offset 2250। देखिए जैसे 2250 हुआ परफेक्टली Repeat बैठ गया, कहीं भी कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। अभी इसके बाद ये पूरा स्ट्रेट Repeat होते जाएगा एक बार cross repeat बिठाने के बाद, तो ये कोई प्रॉब्लम ही नहीं है अभी प्रिंटिंग में भी, ये होता जाएगा। मैं इसको आपको Repeat में बिठा के दिखाता हूँ। डिफाइन पैटर्न, इसको 5 बार Repeat में बिठा के दिखाता हूँ। पैटर्न में फिल किया, परसेंटेज फाइव फाइव दे देता हूँ। देखिए 5 बार इसको बिठाया, कहीं भी रो फॉर्म नहीं दिख रहा है। देखिए कितना परफेक्टली फ्लो हो रहा है। ये एक्चुअली प्रिंट साइज है, एकदम परफेक्टली फ्लो हो रहा है, प्रॉब्लम ही नहीं आएगा। इतना सिंपल है cross repeat. ओके, ये मैं सेव नहीं कर रहा हूँ, ये देखिए परफेक्टली बैठ गया। I hope आपको समझ आया होगा ये। अब देखिए अभी ये ग्राउंड हो गया। अभी एक और एक्सपेरिमेंट करते हैं, इसको ऊपर एक और एलिमेंट डाल के हम पैटर्न कैसे बिठाए cross repeat. तो एक सर्कल लिया मैं, इस सर्कल एलिमेंट को कॉपी किया, यहाँ डाला, तो इसको मैंने कंट्रोल टी करके ऐसे छोटा किया, ओके, यहाँ रखा, कंट्रोल ए किया, क्रॉप किया। अब इसको डुप्लीकेट लिया और इसको फिल्टर अदर ऑफसेट में जाके ऊपर नीचे गया ऐसे। अब देखिए दोस्तों ये लेयर बंद किया, रूल तो एकदम सिंपल है, ये हो गया। इसको कंट्रोल ए करके क्रॉप करिए सबसे पहले। अब इसको भी दो बार भाग में करिए, इसको आधा लिया, अभी फिल्टर अदर ऑफसेट में जाके ऊपर का 0 नीचे का 2250 वो वैल्यू दे दीजिएगा। फिर आपका पहले का जो बीच के जो रखा है उसको एडजस्ट करना करिए या स्ट्रेट रखना है स्ट्रेट रखिए। नीचे वाला सर्कल को आप जैसे एडजस्ट करना है वो अंदर की तरह से मैं ऐसे रखा, जो पार्ट मेरे को नहीं चाहिए इतना, ये नहीं चाहिए, क्लैश हो रहा तो इतना डिलीट किया। अब देखिए अब मेरा ये भी cross repeat में बैठ गया, इसका भी मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं है, एकदम परफेक्ट है, राइट। ये एक ये एलिमेंट भी cross repeat है, एक और एलिमेंट मैं बिठाता इस पर, समझ लो जो इजी समझ आएगा। ये एलिमेंट लिया, इसको भी लिया, यहाँ पे ऐसे रखा। ये सिर्फ समझने के लिए कर रहा हूँ cross repeat. इसको ऐसे किया, इसको ऐसे लिया, सपोज मैंने इसको ऐसा कर दिया, अभी क्या किया, इसको क्रॉप की मतलब मर्ज किया, क्रॉप किया। अब इसको फिल्टर अदर ऑफसेट में जाके ऐसे किया। अब सेम चीज़, इसको भी दो भाग हो गया, इसको किसी एक भाग को पकड़ के ऐसे पकड़ूंगा, zero two two five zero, देखिए टू टू फाइव ज़ीरो मेरा हो गया। फिर इसको जो पहले कॉपी पेस्ट कॉपी करके रखा था यहाँ पे पेस्ट किया। अब मैं उस हिसाब से यहाँ एडजस्ट किया, इसको मर्ज किया। अभी इस बार क्या करूँगा, इसको ज़ीरो ज़ीरो करके सिर्फ हाइट में इसे लूँगा, क्योंकि हाइट में करता है तो मेरे को क्रॉस बिठाने की ज़रूरत नहीं, जब वो हॉरिजॉन्टल जाता है तभी बिठाना है। तो इसमें फिर से उस एलिमेंट को डाला। अब देखिए मेरा repeat परफेक्टली बैठ गया। अभी मैं इसमें अलग तरीके से ये इसका ये भी एक repeat यूज़ कर सकता हूँ, मैं ये भी एक repeat यूज़ कर सकता हूँ, या फिर इसके बिना ये भी repeat यूज़ कर सकता हूँ इसका। अब कुछ भी देखो, फंडामेंटली हमने इतना परफेक्टली फॉलो किया, ये repeat बैठना ही बैठना है। मैं इसको एक तो सेव करता हूँ, इसको अलग अलग तरीके से repeat बैठा के दिखाता हूँ। अब देखिए इसको डुप्लीकेट लिया, पूरा मर्ज किया, डुप्लीकेट लिया, परसेंटेज टू हंड्रेड, इसको राइट साइड अलाइनमेंट किया। अब इसको टू टू फाइव ज़ीरो, देखिए कितना परफेक्टली बैलेंस हो गया। हम समझ कितना परफेक्टली बैलेंस हो गया, रिपीटेशन दिखेगा ही नहीं, एकदम अच्छा दिखेगा। अभी समझ लो सपोज मैंने ये लेयर को बंद किया, ये दोनों लेयर लगा। अब आप देखिए इसका भी मर्ज करिए, डुप्लीकेट परसेंटेज तो फिल्टर अदर ऑप्शन, देखिए कितना परफेक्टली बैठ रहा है बिना किसी प्रॉब्लम का, एकदम सिंपल है। I hope आपको ये समझ आया होगा। अगर नहीं समझ आया मुझे कमेंट करिए, कंडक्ट करिए, मैं डेफिनेटली इसका सोल्यूशन दे दूंगा। जहाँ भी आपका कन्फ्यूजन है उसको क्लियर कर दूंगा। Okay, thank you so much friend, thanks a lot.